खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है, जमीन नहीं है मंजिल मेरी, अभी पूरा आसमान बाकी है। So hey everyone, welcome back to our YouTube channel once again. बहुत सारे बच्चे अब इस वक्त पे, इस सिचुएशन में ना एकदम ऐसे सर पकड़ के रो रहे होंगे कि हमारा कुछ भी पढ़ के नहीं हुआ है, अब क्या करूँ, board exam भी आने वाला है, लगता है पोस्टपोन भी नहीं होगा, कैंसिल भी नहीं होगा। कुछ बच्चे तो ऐसे हैं अभी भी कि जिनको अभी भी लगता है कि हमारा board exam ऑनलाइन होगा या फिर कैंसिल होगा। मैं आपको बार-बार कह रही हूँ कि ऑनलाइन हो या ऑफलाइन आपका एग्जाम हो, जो भी हो वो डिपेंड करता है उस सिचुएशन पे, ठीक है। लेकिन आपको हर एक परिस्थिति के लिए तैयार रहना है, रेडी रहना है, ठीक है। तो काफी सारे बच्चों ने हमसे पूछा है कि अब क्या करूँ, मतलब अब कैसे पढ़ाई करें, अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है या फिर रिवीजन करना है तो कैसे करें, एक महीना जो हमारे हाथ में है, फेब मंथ जो हमारे हाथ में है, अब क्या करें, ठीक है। अब सिर्फ और सिर्फ एक महीना रह गया है, 1 month to go, correct. So अब क्या करना चाहिए, प्रॉपर strategy क्या है एक इस ये एक मंथ के लिए। हमने पूरे साल भर पढ़ाई की है, लेकिन अगर हम इस मंथ में अपना पूरा का पूरा कंसंट्रेशन लूज कर देते हैं तो हम पूरा का पूरा ध्यान अपना भटका लेंगे, तो हमारा ही लॉस है। समझ में आ रहा है? पूरे साल अगर आपने पढ़ाई की और एग्जाम के एक महीने ढिलंगर कर दिया, मतलब ढीला पड़ गए आप, तो पूरा का पूरा मेहनत जो है ना आपका वो वेस्ट है। अगर आप 90 प्लस स्कोर करने के लायक थे तो अब आप 70 पे ही अटक जाओगे। इसके लिए ये जो एक मंथ है वो बहुत ज्यादा क्रूशियल है आपके लाइफ में। तो इसको देखते हैं, इसकी प्रॉपर प्लानिंग क्या है। ओके, अब यहाँ पर आज इस वीडियो में मैं बात करूँगी कि जो आपके वीक सब्जेक्ट्स हैं या फिर जिन सब्जेक्ट्स में आपने पढ़ाई नहीं की है, जिन सब्जेक्ट में आपकी पढ़ाई बहुत बहुत कम हुई है या फिर आपने स्टार्ट ही नहीं किया है, तो आप कैसे उसमें भी अच्छा स्कोर कर सकते हो। तो इस वीडियो का, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि आप कैसे अच्छे मार्क्स ला सकते हो आपके वर्स्ट सब्जेक्ट में, ठीक है। सो आइए देखते हैं, अपने वीडियो के साथ आगे बढ़ते हैं। जापानीज में एक काइजन नाम की टेक्निक फॉलो की जाती है, ठीक है। उसको हम, उसका मतलब क्या होता है, चेंज फॉर गुड। उसका मतलब क्या होता है, change for good. Okay, so पहला स्टेप क्या है, जब भी आप पढ़ने बैठते हो या फिर कोई भी काम करने के लिए जाते हो तो आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है। ये नहीं सोचना, अब जैसे बहुत सारे बच्चे होंगे कि वो सोचते होंगे कि हमारा तो अभी हमने तो कब पढ़ा ही नहीं है एक साल पूरा, अब हम आखिरी के एक महीने में क्या कर सकते हैं। तो देखो, अभी कुछ करना मतलब अभी कुछ नहीं कर रहे हो, उससे अच्छा तो कुछ कर ही लेना। सो, हमेशा पॉजिटिव रहकर सोच रहना चाहिए। आप ये भी सोच सकते हो कि अगर मैं एक महीना जो बचा है उसमें दिन रात पढ़ाई करके अच्छे से पास हो सकता हूँ। अभी भी आपके पास मौका है, अभी भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हो, ठीक है। सेकंड वाला जो है, अब आप पढ़ाई क्यों नहीं कर पाते हो, आपको ये ढूंढना है कि आप पढ़ाई क्यों नहीं कर पाते हो। एक मेजर जो इशू है सब बच्चों के लिए वो है आपका फोन, ठीक है, वो है आपका फोन। तो यहाँ पर आपको ये ढूंढना है कि क्या, कितना टाइम मेरा उस चीज में जा रहा है, ठीक है। तो फाइंड रूट कॉजेस, मतलब क्या है रूट, क्या है जिस वजह से मैं डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ या हो रही हूँ, उस रूट को फाइंड करना और उसके लिए सोल्यूशन निकालना। ऑलरेडी एक डिस्ट्रैक्शन कैसे अवॉइड करते हैं वो वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज जाकर उसको देखिए, बहुत यूजफुल है। अब थर्ड जो है हमारा, keep mind open for good ideas. इसका मतलब क्या है कि हमेशा दिमाग खोल कर जीना सीखो, है ना, प्रेजेंस ऑफ माइंड अपना यूज करो। इसका एक मेरा मतलब ये है कि ऐसे लोगों से दूर रहो, ऐसे लोगों से दूरी बनाकर रखो जो आपको डीमोटिवेट करते हैं कि अरे अभी तक तूने कुछ भी नहीं पढ़ा, अब तू क्या पढ़ लेगा। ये फ्रेंड्स हो सकते हैं, रिलेटिव्स हो सकते हैं, नेबर हो सकते हैं, या फिर कोई फैमिली मेंबर हो सकता है, ठीक है, क्लासमेट्स हो सकते हैं। तो लेकिन आपको ऐसे फ्रेंड्स लोग के साथ रहना है जिन जो, जो आपको मोटिवेट करते हैं। जैसे अगर आपका कोई फ्रेंड आठ घंटा पढ़ रहा है और आप छह घंटे पढ़ रहे हो, तो ऐसे फ्रेंड के साथ रहो। लेकिन कभी-कभी ये उल्टा भी पड़ जाता है, ठीक है। तो ऐसे फ्रेंड्स के साथ रहो जो आपको मोटिवेट करते हैं। फोर्थ पॉइंट जो है वो हमारा don't wait for the perfect solution. Perfect solution के खोज में अगर आप बैठोगे तो सिर्फ और सिर्फ आपके हाथ में वेस्ट ऑफ टाइम, मतलब आपके, आपके साथ वेस्ट ऑफ टाइम ही होता रहेगा। कोई भी चैनल, कोई भी यूट्यूब चैनल, कोई भी इंसान आपको परफेक्ट सोल्यूशन नहीं बोल सकता, दे सकता, जब तक आप खुद स्टार्ट ना करो, जब तक आप खुद, आपके अंदर से खुद से मोटिवेशन ना आए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नहीं तो खामखा हमारी वीडियो लंबी हो जाएगी। अब देखते हैं, आपके पास चार चैप्टर हैं P C M B major chapters, major subject sorry, और उसके साथ आपके पास दो लैंग्वेजेस हैं। आपके पास दो लैंग्वेजेस हैं, इंग्लिश, हिंदी। अगर इन, किसी ने हिंदी लिया होगी तो हिंदी, आईटी लिया होगा आईटी, मराठी, बहुत सारे लैंग्वेजेस हैं, जिसने जो लिया होगा। मैं यहाँ पर हिंदी का लेकर चलती हूँ। किसी किसी बच्चे ने पीसीएम लिया होगा, किसी ने पीसीबी लिया होगा और किसी किसी ने पीसीएमबी चारों लिया होगा। तो यहाँ पर अगर किसी ने पीसीएम लिया है तो वो पीसीएम का टाइम टेबल देखो, पीसीबी लिया है तो पीसीबी का, और पीसीएमबी लिया है तो उसका देखो। मतलब जो सब्जेक्ट आपने नहीं लिया है उसका वो स्किप करते जाओ, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, आपको मैंने बत, पूरे दिन का एक एक दिन में कितना आ, कितने आवर्स होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, ठीक है। कितने आवर्स होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स। अब मैंने इन ट्वेंटी फोर आवर्स को सब्जेक्ट वाइज डिवाइड किया है, क्योंकि देखो आपके पास एक महीना लेफ्ट है, one month is one month left हुआ, लेफ्ट है, जिस जिसमें आपको हर एक सब्जेक्ट प्रॉपरली पढ़ना है, करेक्ट है। तो अब आपको फिजिक्स के लिए कितना टाइम देना है, फिजिक्स के लिए मैंने सबसे ज्यादा टाइम दिया है, अगर आप अच्छे से देखोगे तो फिजिक्स के लिए मैंने सबसे ज्यादा टाइम दिया है। क्यों? क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनको फिजिक्स से डर लगता है। फिजिक्स में न्यूमेरिकल्स भी होता है, थ्योरी भी होता है, कंसेप्ट भी होता है, ये सारी चीजें होती हैं फिजिक्स में, और फिजिक्स थोड़ा सा बच्चों को टफ पड़ता है। इसके लिए मैंने सोचा कि फिजिक्स को ज्यादा टाइम देना चाहिए। लेकिन कुछ अपोजिट वाले बच्चे भी होंगे जिनको फिजिक्स अच्छा लगता है, तो तीन घंटे फिजिक्स के लिए, केमिस्ट्री के लिए ढाई घंटे, ठीक है, केमिस्ट्री के लिए ढाई घंटे, सॉरी केमिस्ट्री के लिए दो घंटे, मैथ्स के लिए ढाई घंटे। मैथ्स के लिए ढाई घंटे इसलिए क्योंकि वहां पर आपको प्रैक्टिस करना होता है तो थोड़ा ज्यादा टाइम लगता है। बायोलॉजी के लिए दो घंटे, बायोलॉजी के लिए दो घंटे इसलिए क्योंकि वो थ्योरी सब्जेक्ट है और आप थोड़ा ज्यादा बोर हो जाते हैं थ्योरी पढ़ते पढ़ते, इसके लिए सिर्फ दो घंटे, लेकिन डेली कंसिस्टेंसी बनाकर रखनी है। इंग्लिश के लिए एक घंटा और हिंदी के लिए एक घंटा, ऐसे आपको पूरा दिन का टाइम टेबल बनाकर मैंने दिया है, ठीक है। तो इतना इतना टाइम आपको क्या करना है, physics, chemistry, maths, bio and English, Hindi आपको पढ़ना है। अब आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि क्या है। अब हमारे पास एक फरवरी से पंद्रह फरवरी का मैं आपको डे प्लान बताती हूँ कि एक फरवरी से पंद्रह फरवरी तक आप कौन सा शेड्यूल फॉलो करने वाले हैं, ठीक है। थोड़ा सा ये वीडियो लंबा हो सकता है क्योंकि एक्सप्लेन करना है मुझे, तो मुझे टाइम थोड़ा सा लग सकता है, तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, तो उसके लिए सॉरी, ठीक है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट यहाँ पर दिया है मैंने और यहाँ पर टाइमिंग्स दी है। अब आपको क्या करना है, ये पूरे दिन का टाइम टेबल है। कितना? पूरे दिन का टाइम टेबल है कि आपको कैसे सुबह, देखो सुबह आपको कितने बजे उठना है, समझो मैं ये अपने हिसाब से टाइम टेबल दे रही हूँ। अगर आप ये टाइम टेबल फॉलो करते हैं तो वेल एंड गुड, अगर या फिर आपका ऑनलाइन क्लास या फिर कुछ है तो थोड़ा ऊपर नीचे आप कर सकते हैं, लेकिन अगर ये फॉलो करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। छह बजे आप उठते हैं, जैसे आप उठते हैं पांच मिनट फ्रेश हो जाइए, उसके बाद आप छह बजे आपको बैठ जाना है, मतलब आप छह बजे में आधा घंटा पंद्रह मिनट पहले ही आपको उठ जाना है और आपको छह बजे से आठ बजे तक, देखो हमने यहाँ पर हमने देखा था, वन सेकेंड, यस, हमने यहाँ पर देखा था कि आपको केमिस्ट्री के लिए कितना टाइम था, दो मिनट, दो सेकंड का, दो आवर्स का, दो घंटे का टाइम था, ठीक है। लेकिन अब आपको क्या करना है, एक मिनट, हाँ हम टाइम टेबल वाले पे, हाँ छह बजे से आठ बजे तक, सुबह के छह बजे से आठ बजे तक आपको क्या करना है, केमिस्ट्री पढ़ना है। केमिस्ट्री के अगर चाहिए आपको तो मैं सब्जेक्ट्स, जो सब्जेक्ट के चैप्टर्स हैं उसका भी टाइम टेबल बनाकर दे सकती हूँ। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप मुझे कमेंट करके बताना, तो मैं चैप्टर वाइज भी टाइम टेबल बनाऊँगी, ठीक है। और जल्दी करना, टाइम चला जाए उसके पहले ही। तो छह से आठ आपको क्या करना है, केमिस्ट्री पढ़ना है। केमिस्ट्री में न्यूमेरिकल, डेरिवेशन, थ्योरी सब होता है, ठीक है। तो सुबह सुबह अगर आप केमिस्ट्री पढ़ते हो तो बहुत ही अच्छा है, आपको याद भी रहेगा, क्योंकि उसमें ऑर्गेनिक पार्ट भी होता है जिसको आपको लर्न भी थोड़ा करना होता है, ठीक है। सो उसके लिए बहुत अच्छा है मॉर्निंग का टाइम। फिर आप छह से आठ केमिस्ट्री आपका दो घंटा आपने पढ़ लिया। ब्रेक टाइम है आपका आप साढ़े आठ से नौ बजे तक, आप इसमें ब्रेकफास्ट करो, आप इसमें जो भी आपको करना है वो आप कर सकते हो। उसके बाद आपको नौ बजे से दस बजे तक एक घंटे का टाइम इंग्लिश के लिए दिया था, तो इंग्लिश पढ़ना है। इंग्लिश में नॉवेल सेक्शन है, बहुत सारी चीजें हैं। सैंपल पेपर आपको एक्सप्लेन किया है इंग्लिश का 2022 का सैंपल पेपर जो मार्केट में बुक आ चुकी है, उसका सैंपल पेपर एक्सप्लेन किया है। जाकर आप हमारे प्लेलिस्ट में या फिर वीडियोस में, रीसेंट वीडियोस में आप हमारे देख सकते हैं। और मैं तो कहूँगी कि कंपलसरी देखिए ही देखिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है वो, प्लीज उसको स्किप मत करिए। ब्रेक जो है, अब आपने नौ से दस इंग्लिश पढ़ लिया, अब ब्रेक आप दस से साढ़े दस ब्रेक ले लीजिए, आधा घंटा मस्त फ्रेश हो जाइए, ठीक है। अगर एक पावर नैप लेना है वो भी ले लीजिए। अब आपको जैसे आप टाइम टेबल आपका पता होगा board exam का, तो साढ़े दस से डेढ़ बजे तक आपकी एग्जाम है। साढ़े दस से डेढ़ बजे तक आपकी बोर्ड की एग्जाम है। तो हमेशा ये ट्राई करने का ना, एक महीना पहले, दो महीना पहले से ही स्टार्ट कर देने का कि जो एग्जाम टाइम है, मतलब जैसे साढ़े दस से डेढ़ बजे तक का आपका एग्जाम टाइम है, उसमें ना ही आपको कुछ खाना है ना ही पीना है, सिर्फ पढ़ाई करनी है, और वो भी ऐसा सब्जेक्ट पढ़ना है जिसमें आपका पूरा दिमाग लग रहा हो। तो वो ऐसा सब्जेक्ट है कौन सा, वैसे तो सब हैं इसमें, लेकिन फिजिक्स मैंने यहाँ पर रखा है। तो इससे क्या होगा, इस टाइम पे आपका जो माइंड होगा ना वो एक्टिव होगा, मतलब काम करता रहेगा। तो जब आप एग्जाम में जाओगे तब आपका माइंड सोया हुआ नहीं रहेगा, उसको स्लीपनेस नहीं होगी, ठीक है, वो एकदम ओपन और एक्टिव रहेगा, तो आपको हेल्प मिलेगी। तो साढ़े दस से डेढ़ बजे तक आप फिजिक्स पढ़ोगे तीन घंटा, उसमें आप जो भी आपको करना है वो कर सकते हो। अब जो है ब्रेक आप डेढ़ बजे से तीन बजे तक अच्छे से ब्रेक ले लो, ठीक है, लंच वगैरह कर लो, एक पावर नैप ले लो छोटा सा चाहिए तो। उसके बाद आप तीन बजे से चार बजे तक हिंदी पढ़ लो, ठीक है। हिंदी में भी आपको लघु उत्तरी दुगु और फिर बहुत दोहतरी ऐसा बहुत सारे क्वेश्चन आंसर्स भी लर्न करने हैं, ठीक है, वो सब देख लो, पैसेज वगैरह ग्रामर वगैरह पढ़ लो। उसके बाद चार से साढ़े चार आधे घंटे का ब्रेक ले लो। फिर बायोलॉजी उठाओ, ठीक है, ब्रेक ले लिया, अब इवनिंग का टाइम है, थोड़ा फ्रेश भी लगता है, तो साढ़े चार से साढ़े छह आप बायोलॉजी पढ़ो, थ्योरी सब्जेक्ट है, फ्रेश फ्रेश रहोगे, पढ़ लोगे। फिर ब्रेक ले लो आप साढ़े छह से साढ़े सात, एक घंटे का ब्रेक ले लो, कहीं टहलने वहलने चले जाओ, थोड़ा सा फ्रेंड से गपशप वपशप कर लो कि क्या है कैसा है। लेकिन इस वाले ब्रेक में आप ये याद रखो कि ज्यादा पढ़ाई के बारे में बात ना करो, थोड़ी सी मजाक मस्ती करो, ठीक है, जिससे आपका माइंड फ्रेश होगा, बस उसके लिए मैं कह रही हूँ। फिर आता है मैथ्स का टर्न। मैथ्स आपको क्या करना है, फिर साढ़े सात से दस बजे तक ढाई घंटा मन लगा के मैथ्स प्रैक्टिस करनी है, मन लगा के एकदम जबरदस्त, ठीक है, एकदम फाड़ देना है। अरे भाई कोई भी आपको एग्जाम्पल दे, कोई भी क्वेश्चन दे, आपको बस देखते ही उसका सॉल्यूशन आ जाना चाहिए, ऐसी वाली जबरदस्त आपको मैथ्स में प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, क्योंकि आपको सौ में से सौ लाना है ना मैथ्स में, अस्सी में से अस्सी, और वो बीस तो इंटरनल मिलने ही वाले हैं। सो, इतना आपको समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अब आगे देखते हैं क्या है। अब पंद्रह दिन, पंद्रह दिन आपने ये शेड्यूल पूरा फॉलो कर लिया। अब सिक्सटींथ डे पे आप क्या करोगे, सिक्सटींथ डे पे आप पीवाईक्यूज देखोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, पिछले पांच साल के क्वेश्चन आपको देखना है, पिछले पांच साल के क्वेश्चंस आपको देखना है। आपको उसको एनालिसिस करना है कि किस चैप्टर, किस कौन सा क्वेश्चन ऐसा है जो बहुत बार रिपीट हुआ है, ऐसा कौन सा क्वेश्चन है। पीवाईक्यू जब आप देखोगे तो आपको क्या ऑब्जर्व करना है कि ऐसा कौन सा क्वेश्चन है कि बहुत बार जो है रिपीट हुआ है। किसी भी यूट्यूब चैनल, किसी के भी ऊपर डिपेंड नहीं रहना है, खुद देखना है, खुद से एनालिसिस एनालिसिस करना है और फिर आपको उस क्वेश्चंस की ज्यादा प्रैक्टिस करनी है, उस क्वेश्चंस की ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। तो सेवनटीन्थ डे पर आप क्या करोगे, फिर से आपको एक हफ्ता सात डे जो है, जो आपने पहले पंद्रह दिन पढ़ा उसका रिवीजन करना है और पीवाईक्यूज में से जो बार बार रिपीटेड क्वेश्चंस आए हैं उनकी और अच्छे से प्रैक्टिस और रिवीजन करना है। फिर जो सात दिन आपके पास बचे हैं, अभी भी एक महीने में सात दिन आपके पास बचे हैं, अट्ठाईस अट्ठाईस का महीना होता है, लेकिन एक दो और ऐसा आप ऐड कर सकते हो मार्च का भी, क्योंकि आपका चार तारीख से एग्जाम चालू होने वाला है। तो जो सात दिन और बचे हैं उसमें आपको सैंपल पेपर सॉल्व करना है। अब ये सैंपल पेपर्स कहाँ से मिलेंगे आपको, तो आपको ये सैंपल पेपर हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगे, जो अभी अभी फ्रेश बुक आई है, 2022 की बुक आई है, उसके सैंपल पेपर्स हम जल्द ही अपलोड करने वाले हैं, तो आपको वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। तो फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो, ठीक है।
सो, इतना ही था आज के लिए, ज्यादा और नहीं बो, बोलूंगी क्योंकि खामखा हमारी जो वीडियो है वो लंबी होने वाली है, हो जाएगी तो अच्छी बात नहीं है। यहाँ पर भी कुछ ऐसा है कि टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए आप, हमारा वहाँ सैंपल पेपर्स वगैरह आपको सब मिल जाएगा। एक और इम्पॉर्टेंट बात ये बताना चाहूंगी मैं कि अब आप बोलोगे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और ये सब कैसे पढ़ाई करें, तो हमारे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑफ पीसीएमबी, उस प्लेलिस्ट में जाइए, आपको हर सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेगा। बायो के डायग्राम्स कौन से इंपॉर्टेंट है वो भी हमने वीडियोस बनाए हैं, तो सारी इंपॉर्टेंट चीजें आपको उस प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगी। और इंग्लिश के लिए आपके लिए मैंने सैंपल पेपर, पेपर पैटर्न, फिर हमारे चैनल पे अप्रिसिएशन, ये वाले वीडियोस भी अपलोडेड है, ग्रामर, राइटिंग स्किल, ये सारे के सारे वीडियोस जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिल, सॉरी हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा। प्लीज जाके थोड़ा सा सर्च कीजिए और हमारा प्लेलिस्ट देखिए जरा जाकर, और आपको बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा। अगर आपको नहीं मिलता है तो हम आप, आप हमको कमेंट कर सकते हैं। समझ में आया? एक और बात है कि आप जो है अगर आपको चैप्टर वाइज टाइम टेबल चाहिए कि चैप्टर वाइज कि ये चैप्टर हम इस दिन पढ़ें, इस चैप्टर को इस दिन पढ़ा जाए, ऐसा अगर आपको टाइम टेबल चाहिए तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा, हम आपकी जरूर मदद करेंगे। तो लाइक करिए अगर पसंद आया हो, कमेंट करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, जितना हो सके उतना शेयर करिए प्लीज, ठीक है। सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो। आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। Thank you for watching guys, wish you all the best for your future and your exams. Thank you, thank you very much.